नमस्ते दोस्तों, मैं हूँ सागर और मैं स्वागत करता हूँ आपको मेरे इस यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है आत्मनिर्भर भारत। दोस्तों आज ये विषय और ये वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंस है क्योंकि देखिए बरसात हो रहा है और मेरा तालाब भर रहा है और मैं स्टार्ट किया हूँ अपने फार्म में fish farming. जैसे मैंने बताया था दोस्तों कि मैं fish farming स्टार्ट करने वाला हूँ अपने फार्म में और ये मेरा fish farming स्टार्ट हो चुका है। दोस्तों मैं ये मैंने जो सेटअप है मैं इसको दिखाना चाहता हूँ आपको कि मैंने Duck_Farming के साथ fish farming का जो सेटअप बनाया है कैसा बनाया है और कैसे और कौन-कौन सा मैं fish इसमें करने वाला हूँ। तो दोस्तों मैंने बहुत ही रिसर्च किया, मार्केट को बहुत जगह घूमा फिरा देखा। मतलब मेरे पास दो ऑप्शन थे, एक मांगूर एक पंगास, मतलब हाई डेंसिटी पालने के लिए। लेकिन दोस्तों पंगास का हमारे यहाँ उतना डिमांड नहीं है और मांगूर का भी वैसा डिमांड नहीं है। और मांगूर को एक, एक तरह से मांसाहारी है वो, तो अगर हम डक के साथ पालते हैं तो उसमें एक प्रॉब्लम होती है कि वो जब ज़्यादा भूखे हो जाते हैं मांगूर तो वो डक्स के जो पैर हैं उसको नोचना स्टार्ट कर देते हैं। तो इसके लिए मैंने मांगूर नहीं किया और बाकी आ, पंगास मैं करने वाला था। लेकिन दोस्तों पंगास का हमारे यहाँ पे खासकर वो ऐसा डिमांड नहीं है, वो रेट नहीं मिल पाता, क्योंकि मैंने कैलकुलेशन करके देखा तो एक पंगास को एक किलो करने में लगभग साठ सत्तर रुपये अस्सी रुपये तक खर्चा है। आ, मतलब सत्तर रुपये तो कहीं नहीं है कि खर्चा है नहीं है उसमें। और दूसरा बात है कि अब मार्केट रेट उसका जो होलसेल में मैंने पता किया अस्सी रुपये नब्बे रुपये है, और इतना कम प्रॉफिट में, और जाहिर सी बात है एक नया फार्मर को आ, करने में भी थोड़ा सा दिक्कत आएगा, तो इसलिए मैंने पंगास इस बार नहीं चुना। मैंने चुना है दोस्तों कॉमन कार्प, मतलब ये अमेरिकन मछली होती है, अमेरिकन जो कलर आ, मछली है, इस अमेरिकन रेहू बोला जाता है इसको, कॉमन कार्प, बहुत सारा नाम, टाइगर मछली भी बोलते हैं इसको, गोल्डन मछली भी बोलते हैं। मैंने इसको चुना है। और दोस्तों मैंने साथ में लिया है कतला को, क्योंकि मैं कतला इसलिए लिया दोस्तों कि अगला साल मैंने आईएमसी, रेहू, कतला, मृगल तीनों ही अपने फार्म इसमें डाला था अपने छोटे से तालाब में। लेकिन दोस्तों उसमें सबसे अच्छा ग्रोथ जो था कतला का था, तो मैंने सिर्फ इस बार कतला लिया है और कॉमन कार्प लिया है। दोस्तों मैं इस बार देखिए कैसा सेटअप तैयार किया हूँ। ये जो आप सामने मेरे देख रहे हैं ये टंकी है मेरा, इसमें मैंने बायोफ्लॉक भी किया है दोस्तों। फ़िलहाल मैं उस समय यूट्यूब पे नहीं था, तो बायोफ्लॉक का जहाँ तक बात है दोस्तों कि उसमें इतना मतलब मैनेजमेंट उसका हैवी होना चाहिए, बिजली का आपका प्रोबायोटिक, बहुत सारा इतना सारा उसमें जो मतलब संसाधन चाहिए कि एक आम किसान उसको करने में थोड़ा सा दिक्कत होता है। और हमारे यहाँ खासकर झारखंड में तो लाइन एक बार पानी गिर गई तो दो दिन तीन दिन गायब रहती है, तो उसके लिए भी मैंने उसको नहीं चुना, बायोफ्लॉक को धीरे धीरे मैंने बंद कर दिया। लेकिन दोस्तों मैं अब ट्रेडिशनल तरीके से ही करूँगा, लेकिन हाई डेंसिटी में करूँगा। और ये देखिए, आप देख लीजिए मेरे जो ये जीरा है, मतलब मैंने लेके आया था आसनसोल से। दोस्तों अगर आप यहाँ हमारे झारखंड में है या बंगाल में है तो आपको अगर हैचरी का मतलब अगर इसका चाहिए, आपको जीरा चाहिए तो आप आसनसोल से ले सकते हैं। अभी वहाँ पे एक मार्केट लगता है दुर्गा मंदिर के सामने, मतलब बहुत ही अच्छा जीरा का मार्केट है, बहुत तरह का जीरा वहाँ आपको देखने को मिल जाएगा, आपके पसंद से आप वहाँ पे ले सकते हैं। तो दोस्तों मैंने देखिए अभी ये सायरा में डाला है इसको, और इसको मैं अभी दे रहा हूँ खाने में। देखिए जाहिर सी बात है आप हाई डेंसिटी में कोई भी फार्मिंग करेंगे तो आपको उसका जो है फीड स्पेशल आपको देना पड़ेगा। लेकिन दोस्तों मैं, मुझे पता है कि मेरे जो डक के वेस्टेज है, मैं, मैं उस वेस्टेज के साथ ये फार्मिंग स्टार्ट करना चाह रहा हूँ, तो मैं ज़्यादा खर्चा नहीं करूँगा फीड में, इसीलिए मैं अभी फ़िलहाल यहाँ पे मेरे डक्स नहीं आते हैं तो मैं आ, इनको अभी गेहूँ का जो ये होता है आपका चोकर वो दे रहा हूँ, और जो सरसों जो सरसों का खली आता है वो दे रहा हूँ, और जो कुछ सोयाबीन का मैंने खली मंगाया था वो दे रहा हूँ उसको बना के फीड के तौर पे। और दोस्तों काफ़ी अच्छा ग्रोथ है मैं देख रहा हूँ, और मेरे जो मछलियाँ देख रहे हैं आप कितने हेल्दी नज़र आ रहे हैं दोस्तों, और बहुत ही चंचल है। देखिए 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 एक बार इसको थपकाने से सारे मछली अंदर चल जाते हैं। और दोस्तों जहाँ तक एरिएशन का बात है तो मैं इसमें अभी एरिएशन भी करूँगा। आ, मैंने एयर पंप मेरे पास फ़िलहाल अभी जो मेरे पास पुराना था आ, वो अभी काम नहीं कर रहा ठीक से, तो मैंने एक ऑर्डर लगाया है, वो कुछ दिन में मैं इसमें लगाऊंगा, आपको मैं उसका भी अपडेट दिखाऊंगा। लेकिन दोस्तों ये मछली मैं देख रहा हूँ ऐसा मछली है कि इसको ज़्यादा एरिएशन का ज़रूरत नहीं, थोड़ा हार्ड टाइप का मछली है। देखिए एकदम से अभी तक मान के चलिए मैं पुरुलिया से लगभग 100 किलोमीटर है, मैं खुद लेके आया था मछली, तो आने में लगभग मेरी 20 से 25 मछलियाँ सिर्फ मॉर्टलिटी हुई थी। जो मेरे पास 5 किलो मछलियाँ है, मछली है, इसमें से बस 1 किलो आपका कतला है और 4 किलो आपका कॉमन कार्प है। तो दोस्तों लगभग 10-20 मछली की मॉर्टलिटी हुई थी, और मछलियाँ काफ़ी हेल्दी है, और मैं इनको हमेशा गाइड कर रहा हूँ, देख रहा हूँ बस सुबह शाम। और दूसरा बात है, अगर इसको एरिएशन का अभी ज़रूरत पड़ रहा है, अगर मतलब देख रहे हैं कि कुछ मछलियाँ अगर ऊपर आ जा रही है तो देखिए जो मेरे समरसेबल लगा हुआ है तो मैं उस समरसेबल को स्टार्ट कर देता हूँ, इसमें पानी गिरता है जो ओवरफ्लो होता है, फिर मेरा वो नीचे गड्ढा में चल जाता है। और दोस्तों ये आपको पता होना चाहिए, ये, ये जो मेरा टंकी है ये नया नहीं है, लगभग ये चार साल पुराना टंकी है। मैंने इसमें बहुत सारे काम किए हैं। और दोस्तों अगर आपको एक वीडियो मेरा याद होगा कि मैं घोंघा पालता हूं, तो देखिए आप अगर सामने से देख पा रहे हैं इसमें घोंघा का भी मैं बीज डाला हुआ हूं और इसका घोंघा का भी बहुत अच्छा ग्रोथ है। तो दोस्तों देखिए इसमें मेरा मछली भी है अभी और घोंघा भी है, और ये मछली जैसे फिंगर लिंग साइज से थोड़ी सी बड़ी हो जाएगी तो मैं इसको फिर अपने जो डक्स के तालाब हैं वहाँ पे ट्रा-, ट्रांसफ़र कर दूंगा। और दोस्तों जैसा भी अपडेट होगा मैं आपको बताऊंगा। और मैं कोशिश कर रहा हूं दोस्तों कि एक छोटे से जगह में एक fish farming से और, और DuckFarming से एक अच्छा प्रॉफिट लिया जा सके। और दोस्तों अगर आप भी मेरे चैनल से जुड़िएगा और आ, मेरे चैनल में अगर आप आए हुए हैं नए इस वीडियो को देखने के लिए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं DuckFarming और fish farming से रिलेटिव आपको वो हर एक जानकारी दूंगा जो कि जेन्युइन होगा और आपका बजट में होगा और कम खर्चे में हम अच्छा मुनाफा कैसे ले सकते हैं। ऐसा नहीं है दोस्तों आजकल जैसे कि एक बायोफ्लॉक का ट्रेंड चला हुआ है तो बहुत सारे किसान फंस रहे हैं उसमें। मेरे यहाँ पे भी मेरे कोई जानने वाले कुछ दोस्त किए थे, मैंने खुद किया था, लेकिन मुझे लगा कि नहीं ये इसका हमारे खासकर यहाँ पे इंडिया में जो ट्रेडिशनल fish farming है वही ठीक है। ये जो बायोफ्लॉक वगैरह शायद एक छोटा किसान नहीं संभाल पाता, क्योंकि उसमें मैनेजमेंट बहुत हैवी मैनेजमेंट होना चाहिए। ऐसे कोई चीज़ ख़राब नहीं है, कोई अगर कर रहा है बढ़िया तरीक़ा से तो वो भी बहुत अच्छा है, लेकिन मुझे तो थोड़ा ऊपर से पार हो रहा था तो मुझे मैंने उसको छोड़ दिया। दोस्तों देखिए मैंने अभी आ, ये देखिए मेरे जो मछलियां हैं काफ़ी काफ़ी हेल्दी लगती हैं देखने में। मैं इसको खाने में अभी चोकर भी देता हूं और ये लोग खाती बहुत मस्त से हैं। और मेरे डक्स देख आप देख सकते हैं अभी बारिश हो रही है, मैंने वीडियो स्टार्ट की और पानी गिरना स्टार्ट हो गया। तो दोस्तों कोई बात नहीं है, आ, पानी से कुछ नहीं होने वाला है। आ, लेकिन देखिए मेरे डक्स अभी कुछ अंदर चले गए हैं, कुछ बाहर तैर रहे हैं। और मैं आपको यही बताना चाहता हूं दोस्तों कि डक्स अगर फार्मिंग कर रहे हैं, आपके पास भी तालाब है तो आप भी fish farming कीजिए। और ये कॉमन कार्प भी कर सकते हैं आप, बहुत अच्छा मछली है ये। क्योंकि मैंने कॉमन कार्प इसलिए चुना क्योंकि ये मछलियाँ काफ़ी मतलब एक तरह से थेथर टाइप की मछली है, ज़िंदा रहती है मतलब आप काफ़ी देर इसको पानी से ऊपर भी रख देते हैं तो ज़िंदा रहती है। क्योंकि मैंने देखा था दोस्तों कि ये जो हमारे जो बाज़ार में मछलियाँ बिकती है तो बहुत सारे जो मछली बेचने वाले हैं इसको फार्म से या फिर कहीं से पकड़ के लाते हैं और दिन भर इसको ज़िंदा रखते हैं। मतलब आपने जो कैरेट में भी ज़िंदा रखते हैं, थोड़ा सा पानी डाल के भी ज़िंदा रखते हैं, मतलब ये आसानी से ज़िंदा रह जाती हैं। तो मुझे लगा कि इस मछली को चुनना अच्छा है क्योंकि डक्स अगर इसको ज़्यादा परेशान करेंगे तो ये वो परेशानी संभाल पाएँगे। और दूसरा बात है कि हाई डेंसिटी में करना है मुझको, मतलब कम एरिया में हमको ज़्यादा मछली का प्रोडक्शन करना है, इसीलिए मैंने ये चुना है। और दोस्तों अभी तक तो जो मेरा होममेड फीड है उसमें रिज़ल्ट मुझे बहुत अच्छा लगा है। बाकी मैंने एक दो फीड कंपनियों से भी बात की है कि अगर fish का फीड जैसे अनमोल से मेरा जो आता है डक का फीड, तो वहीं से मैंने बात किया है, तो उन लोग बोला कि ठीक है हम भिजवा देंगे। तो दोस्तों मैं दोनों ही तरीक़ा से करूँगा इसको, कुछ मार्केट का भी फीड रहेगा, कुछ अपना भी फीड रहेगा। और मैं इसमें देखिए एरिएशन भी कुछ दिन में लगा दूंगा, लेकिन अभी तक दोस्तों मुझे अभी तक मतलब लगा नहीं है कि मुझे इन लोगों को एरिएशन देना चाहिए। और मैं दिन में एक दो बार समरसेबल को स्टार्ट कर देता हूँ, पानी में हलचल होता है उससे, वो देखिए पाइप काफ़ी ऊपर में है, वहाँ से पानी गिरता है तो काफ़ी इसमें ऑक्सीजन की मात्रा बढ़ जाती है। और दोस्तों मैंने अपना जो तालाब है उसको भी बहुत अच्छा से रेडी कर लिया है दोस्तों। मैंने उसमें चूना और आपका गोबर डलवा दिया है और उसमें से कुछ जो फीड होता है मछली के लिए वो भी रेडी होता है, जैसे जू प्लांटम हो गया, वो आपके पानी में ही रेडी हो जाते हैं। बाकी देखते हैं दोस्तों, इस वीडियो में यही है और यही जानकारी है, और अगले वीडियो का इंतज़ार कीजिए, मैं आपको एक बहुत ही जानकारी वाला वीडियो फिर लेके आऊँगा fish farming से और duck_Farming से रिलेटिव। को ये जानकारी अच्छी लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अगर मेरे चैनल पे नए आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, और इस वीडियो को आपको पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। Thank you.